बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I am Mohammad Fawad Malik और हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर एट को डिस्कस, जिसमें आर्टिकल हमारा चल रहा है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। स्टूडेंट्स, उसके लास्ट में हमने तीन केसेस डिस्क्राइब किए थे, जिसमें फर्स्ट केस था इंटरफेरेंस। आज हमने उसका सेकंड केस डिस्क्राइब करना है जिसको हम Beats का नाम देते हैं। तो आइए देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, ये Beats क्या चीज होती हैं, इसके लिए हम एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप देखते हैं। फर्ज कर लें कि हमारे पास एक ऑडियो जनरेटर है ए, जो कि एक पर्टिकुलर frequency की साउंड जनरेट कर रहा है, जिसको आप इस तरह से सुन सकते हैं। अब इसको हम ऑफ कर देते हैं, एक और ऑडियो जनरेटर कंसीडर करते हैं जो कि सेम frequency की साउंड जनरेट करता है। अब अगर हम इन दोनों ऑडियो जनरेटर्स को साइमल्टेनियसली ऑन करते हैं तो आपको इसकी साउंड कुछ इस तरह से सुनाई देगी। स्टूडेंट्स, इस साउंड में और पहले वाली साउंड में यह फर्क है कि इस साउंड में दोनों सोर्सेज के साउंड का कॉम्बिनेशन आ रहा है, जिसकी वजह से इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा है और एम्पलीट्यूड ज्यादा होने की वजह से लाउडनेस इसकी ज्यादा है। अदरवाइज दोनों साउंड्स जो है वो आइडेंटिकल हैं और इस साउंड से हम ये नहीं कह सकते कि ये दो डिफरेंट सोर्सेज से जनरेट हो रही है। अब स्टूडेंट्स, हम क्या करते हैं कि ऑडियो जनरेटर बी की frequency को थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं। अब अगर हम दोनों जनरेटर्स को साइमल्टेनियसली स्विच ऑन करते हैं, आप सुन सकते हैं कि इसकी आवाज कुछ इस तरह से आएगी। अब स्टूडेंट्स, इस साउंड में हमें यह बात पता चल रही है कि साउंड कभी लाउड हो रही है और कभी फेंट हो रही है, और ये लाउडनेस और फेंट होने का जो प्रोसेस है ये एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के बाद होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि साउंड अपनी मैक्सिमम वैल्यू और जीरो वैल्यू को एक खास टाइम इंटरवल के बाद पहुंचती है। इस फिनोमिनन को जिसमें साउंड अल्टरेशन परफॉर्म कर रही हो, इसको हम Beats का नाम देते हैं। अब आइए हम इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो हम इसकी डेफिनेशन इस तरह से लिख सकते हैं, when two waves of slightly different frequencies moving in the same direction superpose each other, then there is a periodic alteration of sound between its maximum and minimum loudness is called beats. ठीक है, जब भी दो वेव्स जिनकी frequency थोड़ी सी डिफरेंट होती है और वो सेम डायरेक्शन में मूव करते हुए एक दूसरे से मिक्स अप होती हैं, तब वो कहता है कि किसी जगह पे साउंड बढ़ जाती है और किसी जगह पे साउंड कम हो जाती है। ठीक है, या वेव्स का एम्पलीट्यूड इंक्रीज होता है या फिर डिक्रीज हो जाता है। तो इस तरह की मिक्सिंग ऑफ वेव को या सुपरपोजिशन ऑफ वेव को हम क्या नाम देते हैं? Beats का नाम देते हैं। अब स्टूडेंट्स इसकी कंडीशन क्या होती है? कंडीशन में हम लिखेंगे नंबर वन, स्लाइटली डिफरेंट frequency. ठीक है, अब इसमें हमने वर्ड स्लाइटली क्यों यूज किया हुआ है ये हम थोड़ी देर बाद जाके डिस्कस करेंगे। थोड़ी सी इनकी frequency डिफरेंट होनी चाहिए और नंबर टू कंडीशन है इसकी कि दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रही होनी चाहिए। ठीक है, moving in the same direction. Ji students, तो ये दो वो कंडीशंस हैं। अब हम ये देखते हैं कि किस तरह से जब दो वेव्स आपस में मिक्स होती हैं तो किसी जगह पे साउंड का लेवल इंक्रीज कर जाता है और किसी जगह साउंड फेंट हो जाती है। या अगर हम इसको वेव्स की फॉर्म में डिस्क्राइब करते हैं तो क्यों एक पॉइंट के ऊपर एम्पलीट्यूड की वैल्यू बढ़ जाती है और किसी एक पॉइंट के ऊपर एम्पलीट्यूड की वैल्यू कम होती है। जी स्टूडेंट्स, इसको हम ग्राफिकली डिस्क्राइब करते हैं। फर्ज कर लें कि हमारे पास दो वेव्स हैं, X wave and Y wave. X की frequency 20 हर्ट्ज के इक्वल है जबकि Y की frequency 22 हर्ट्ज के इक्वल है। हम इस वेव में 1 सेकंड के ड्यूरेशन के कॉरेस्पॉन्डिंग वाइब्रेशंस को यहां पे मेंशन कर रहे हैं। अब स्टूडेंट्स, अगर आप इस 1 सेकंड के ड्यूरेशन को 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स हमारे यहां पे 5 बन जाएंगे। ठीक है, इन 5 पॉइंट्स को हम डिस्क्राइब करते हैं A B C D and E, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम पहले पॉइंट ए को स्टडी करते हैं। एक्स वेव और वाई वेव में पॉइंट ए की पोजीशन पे आप देख सकते हैं कि दोनों वेव्स में ऑपोजिट पीक्स एक दूसरे के साथ मिक्सअप हो रही हैं। अब अगर इन दोनों वेव का एम्पलीट्यूड सेम रखा जाए तो उसकी वजह से ये दोनों पीक्स एक दूसरे को कैंसिल कर देंगी, और पीक्स कैंसिल होने की वजह से यहां पे पार्टिकल ऑफ द मीडियम की डिस्टर्बेंस क्या हो जाएगी, जीरो, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि यहां पे आपको फेंट साउंड सुनाई देगी। अब अगर पॉइंट बी की हम बात करते हैं तो बी पॉइंट के ऊपर सेम पीक्स एक दूसरे के साथ मिक्सअप हो रही हैं, जिसकी वजह से ये दोनों पीक्स एड अप होके एक रिजल्टेंट लार्ज पीक बना देती हैं, जिसकी वजह से हमें बी पॉइंट के ऊपर लाउड साउंड सुनाई देगी। इसी तरीके से अगर हम सी पॉइंट पे जाते हैं तो हम देख सकते हैं कि वहां पे फिर ऑपोजिट पीक्स एक दूसरे के साथ मिक्सअप हो रही हैं और रिजल्टेंट उसका जीरो आ रहा है। डी पॉइंट के ऊपर फिर सेम पीक्स एक दूसरे के साथ मिलके एक रिजल्टेंट लार्ज एम्पलीट्यूड डेवलप करती हैं और ई पॉइंट के ऊपर फिर दोनों वेव्स एक दूसरे के साथ मिक्सअप होके रिजल्टेंट जो है उसको जीरो कर देती हैं। तो बेसिकली ये जो रिजल्ट हमारे पास प्रोड्यूस हो रहा है उसकी वेवफॉर्म इसकी हम देख सकते हैं, जिसमें पॉइंट बी और पॉइंट डी के ऊपर हमें लाउड साउंड सुनाई देगी, जबकि ए, सी और ई के ऊपर हमें फेंट साउंड सुनाई देगी या फिर हमें कोई साउंड सुनाई नहीं देगी। अब यहां पे ये जो लाउडनेस आपको दिखाई दे रही है, इस लाउडनेस को हम Beat कहते हैं या Beat नोट कहते हैं। अब इस केस में जिसमें हमने दो फ्रीक्वेंसीज यानी 20 हर्ट्ज और 22 हर्ट्ज को मिक्स अप किया है, तो यहां पे एक सेकंड के ड्यूरेशन में मिलने वाले लाउड नोट्स जो हैं वो कितने हैं, दो हैं। अब स्टूडेंट्स यहां पे हमें दो ही दफा लाउड साउंड क्यों सुनाई दे रही है, क्योंकि दोनों वेव्स की फ्रीक्वेंसीज के दरमियान में अगर आप डिफरेंस को स्टडी करते हैं तो वो किसके इक्वल है, 2 हर्ट्ज के इक्वल है। तो इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर दोनों साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसीज के दरमियान डिफरेंस ऑफ frequency जितना भी होता है उतनी ही दफा आपको एक सेकंड में लाउड साउंड सुनाई देगी, और जिसको हम क्या नाम देते हैं, beatfrequency का नाम देते हैं। तो आइए beatfrequency की हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। beatfrequency हम डिस्क्राइब करते हैं number of beats per second is known as beatfrequency, ठीक है। और स्टूडेंट्स मैथमेटिकली हम इसको डिस्क्राइब करते हैं Number of beats that is equal to दोनों सोर्सेज से प्रोड्यूस होने वाली साउंड या वेव्स में जिसकी frequency लार्ज होगी उसको पहले लिख लेंगे, जिसकी frequency स्मॉल होगी उसको पहले वाली frequency में से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं greater frequency minus smaller frequency. अब हमारे केस में अगर हम यहां पे beat frequency को एन से रिप्रेजेंट करते हैं तो ग्रेटर frequency वाई वेव की थी उसको हम लिख लेते हैं F Y minus smaller frequency X wave की थी उसको हम लिख लेते हैं एफ एक्स। और अगर हम इसको अपनी बुक के मुताबिक चेंज करते हैं तो इसको इस तरह से भी लिखा जा सकता है कि n is equal to F two minus F one, जहां पे हम कह सकते हैं कि हम अगर y wave को F, y wave की frequency को एफ टू का नाम दे दें और x wave की frequency को एफ वन का नाम दे दें, तो this is the mathematical form of beat frequency, या जिसको हम number of beats per second का नाम देते हैं, ठीक है जी स्टूडेंट्स। अब हम बात करते हैं कि स्लाइटली डिफरेंट frequency में वर्ड स्लाइटली का क्या मतलब होता है। अब हम उसी सिनेरियो को जो हमने पहले डिस्कस किया था कि हमारे पास दो ऑडियो जनरेटर्स हैं ए एंड बी, उनको हम साइमल्टेनियसली साउंड करवाते हैं जबकि ए और बी की frequency में थोड़ा सा फर्क था। अब स्टूडेंट्स हमने पहले इसकी साउंड सुनी थी जो कि हमें कुछ इस तरह से सुनाई दे रही थी। अब अगर हम ऑडियो जनरेटर बी की frequency को आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज करना शुरू कर दें तो इसमें प्रोड्यूस होने वाली Beats की तादाद भी बढ़ती जाएगी, तो आपको इसकी साउंड कुछ इस तरह से सुनाई देगी। एक खास इंटरवल के बाद ये साउंड आपको एक स्मूथ साउंड की तरह ही सुनाई देना शुरू कर देगी। कब? जब दोनों सोर्सेज के फ्रीक्वेंसीज के दरमियान में डिफरेंस जो है वो 10 हर्ट्ज से ग्रेटर हो जाता है। इस सिचुएशन में Beats तो प्रोड्यूस हो रही होती हैं, लेकिन हमारा कान उसको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकता कि साउंड लाउड किस जगह पे होती है और साउंड फेंट किस जगह पे होती है। इस वजह से हम यहां पे पॉइंट लिख सकते हैं, कहता है कि when number of beats per second is greater than 10 hertz, then it is difficult to recognise Beats, ठीक है। तो जब भी दोनों साउंड्स के दरमियान में frequency का डिफरेंस 10 हर्ट्ज से ग्रेटर हो जाएगा तो Beats तो प्रोड्यूस हो रही होंगी, लेकिन हमारा कान उसको समझ नहीं सकता। अब स्टूडेंट्स लास्ट पैराग्राफ में उसने यूजेस या एप्लीकेशन ऑफ Beats डिस्क्राइब किए हैं, जिसमें उसने कहा है कि हम म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को Beats की मदद से एक्यूरेट कर सकते हैं। इसके लिए देखिए, हम दो गिटार्स की बात करते हैं। इसमें अगर आप दोनों में किसी एक स्ट्रिंग को कंसीडर कर लें और उसको सेंटर से प्लग करके रिलीज करें तो इसमें जो लूप्स बन रही हैं वो सेम नहीं है, which means that कि इन दोनों की frequency सेम नहीं है। अगर आप इन्हीं दोनों गिटार से सेम नोट Beat करते हैं तो इन दोनों की आवाज कभी ऊंची होगी और कभी नीची होगी due to the phenomenon of Beats. अब ऐसी सिचुएशन में अगर आप सेम नोट जनरेट करते हैं तो वो आपको एक स्मूथ साउंड की तरह सुनाई नहीं देगा। अब इसमें सपोज कर लें कि गिटार ए को हम स्टैंडर्ड कंसीडर कर लेते हैं, जबकि गिटार बी की frequency को गिटार ए से हमने मैच करना है। तो उसके लिए हम गिटार बी की नेक पे मौजूद पेग जिसके साथ वायर को कनेक्ट किया जाता है उसको टाइट या लूज करेंगे, और ये टाइटन या लूजन का काम आपने तब तक करना है जब तक दोनों गिटार की frequency सेम नहीं हो जाती। और वो हम देख सकते हैं अगर हम दोनों को दोबारा सेंटर से प्लग करके रिलीज करते हैं तो जब इनमें बनने वाले लूप्स एक दूसरे जितने हो जाएंगे, एक दूसरे जैसे हो जाएंगे, तो इस सिचुएशन में दोनों की frequency भी सेम हो जाएगी। और अगर आप इस फॉर्म में दोनों से सेम नोट बजाते हैं तो अब दोनों से प्रोड्यूस होने वाली साउंड हमें एक सिंगल सोर्स के साउंड की तरह सुनाई देगी। तो इस तरह से Beats के फिनोमिनन को हम ट्यूनिंग ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में यूज करते हैं। और स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि इसमें सिर्फ वही म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स ट्यून किए जा सकते हैं जिसमें वायर्स होती हैं, ठीक है। यहां तक है हमारा आज का आर्टिकल। उम्मीद करते हैं कि आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। इजाजत चाहते हैं, अल्लाह हाफिज।